Anyways और anyway में क्या अंतर होता है और इनका क्या मतलब होता है और दोनों में से कौन सा सही है कौन सा गलत है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Anyways और anyway की अगर हम बात करें तो दोनों का इंग्लिश में इस्तेमाल एक ही तरीके से किया जाता है, पर anyway जो है वो फॉर्मल और करेक्ट फॉर्म है। यानी कि जैसे आपने मान लीजिए किसी को कोई काम दिया और वो काम उसने पूरा नहीं किया पर उसने कोशिश की, तो हम जैसे कह देते हैं चलो कोई बात नहीं, आपने कोशिश की, इसके लिए आपका धन्यवाद। तो उस तरीके की जो सेंस होती है, जैसे हम फिर भी कहें या कोई बात नहीं या बहरहाल, तो उसके लिए anyway का इस्तेमाल किया जाता है। और anyway जो है वो करेक्ट और फॉर्मल तरीका है। Anyways जो है वो ग्रामेटिकली हम बात करें तो वो गलत है। Anyways कोई वर्ड नहीं होता, anyway ही वर्ड होता है। और Anyways जो है वो इनफॉर्मल तरीका है कहने का, यानी कि जैसे इनफॉर्मल बातचीत करते हुए हम anyway कह सकते हैं, पर सही तरीका जो है वो anyway ही है। जैसे आप ये कहना चाहें कि कोई बात नहीं, मुझे जो जानकारी चाहिए थी वो तो नहीं मिली, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं, आपका धन्यवाद। तो आप कह सकते हैं I couldn't get the information I needed but anyway thank you for trying. और इनफॉर्मल तरीके से आप Anyways भी कह सकते हैं, पर करेक्ट तरीका जो सही है वो anyway ही है। तो Anyways गलत है, anyway सही है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।